नमस्कार दोस्तों मैं संजे चौधरी बुबाई और फिर से मैं आज एक music related एक DAW के उपर tutorial लाया हूँ और आज का tutorial है bandlab के क्वाक के उपर और ये एक free draw है बहुती मचियोड draw है जो लोग इस free draw को अच्छे से सीखना चाते हो इस draw को यूज में लेना चाते हो और एक बहतर music producer बढ़ना चाते हो वो लोग please मेरे इस channel को subscribe कर देना ताकि मेरा upload किया हुआ वीडियो का notification सबसे जल्द आप लोगों के पास बहुत जाए और आप लोग जुरे रहें मेरे channel से आज हम जो सीखेंगे वो band lab में piano roll में आज हम एक melody को create करेंगे कैसे melody को band lab के piano roll के द्वारा create किया जा सकता है और कैसे हम एक melody तायर कर सकते है वो आज सीखेंगे तो इसमें हम थोड़ा बहुत दो चार instrument यूज़ करेंगे piano, pad, strings ये सब यूज़ करके आज हम melody को कैसे बनाते है piano roll में तो वही सीखेंगे और इससे आपका दो फाइदा हो जाएगा पहले तो cake walk का जो basic एक idea आप लोगों को मिल जाएगा और piano roll के उपर एक बहुत बड़ा एक brief tutorial आपको मिल जाएगा आप piano roll को लेके बहुत कुछ कर सकते हैं इस tutorial को देखने के बाद तो शुरू से लेके last तक मेरा ये वीडियो देखते रही है दोस्तों ताकि कोई भी point आपसे मिस ना हो जाए और जूरे रही है मेरे इस वीडियो में तो चलिए आगे बढ़ते हैं मेरा tutorial में और और देखते हैं कैसे band lab cake walk में melody को तयार किया जाता है तो चलिए दोस्तों तो दोस्तों सबसे पहले हम लोगों को क्या करना चाहिए हम लोगों को पहले जो band lab cake walk का जो start screen होता है वहां पर आना चाहिए हम लोग क्या करेंगे उसके लिए file में जाएंगे और यहां पर देखे start screen है इसमें क्लिक करेंगे और start screen में आ गया है दोस्त दोस्तो मैंने अल्रेडी एक केकवाक प्यानो रोल के उपर और वाट इस केकवाक क्यों इस्तेमल करना चाहिए आप लोगों को एज डौ तो उसका दो टीटोरियल मैंने अल्रेडी अपलोड कर दिया हूं आप लोग आई बटन में क्लिक करके उसको देख सकते हैं तो पहले व वो दो टीटोरियल आप लोग देख के आए उसके बाद ये वीडियो को कंटिनू करेंगे तो आपको और ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा ये था दोस्तो मेरा ओपेन स्क्रीन आप ओपेन स्क्रीन में क्या करेंगे हम लोग हम लोगों को ये प्रो चैनल वाला जो सकते हैं तो चलिए पहले इसको हम कोलाप्स कर देंगे यहां से यहां पर यह जो बटन है इस बटन में क्लिक करके हम क्या करेंगे इसको कोलाप्स कर देंगे तो क्लाप्स कर दिया इसको और इसको एक थोड़ा सा छोटा कर देंगे अब देखिए यहां पर जो है यहां पर आप लोगों को दिख रहा होगा यहां पर देखिया तो इसमें हम लोगों को जा करना होगा audio fx में नहीं हम लोगों को यह जो छोटा वाला piano को option है इसमें जाना चाहिए और इसमें जाएंगे इसमें जाकर हम क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए बहुत सारा synth मैंने install करके रखा हूँ इसमें category में divide करके तो पहले हम लोग क्या करेंगे पियानो में जाएंगे एक पियानो ले लेते हैं पहले यह देखिए पियानो में आएंगे और keyzone classic यह जो पियानो है इसको हम क्या करेंगे ड्रैक करेंगे और यहां पर यह जो लेप्ट पैन है जो लेप साइट केरिया है यहां पर ड्रैक करके छोड़ देंगे और यहां पर एक option आएगा एक पॉप आप आएगा जिसमें लिखा होगा ओटसर ऑप्शन चेक बॉक्स दिया होगा आप लोगों फर्स्ट जो चेक बॉक्स है चेक को अन करके और इसको ओके कर देंगे तो यह मेरा इंस्ट्रूमेंट की जोन क्लासिक यह लोड हो जाएगा दोस्तों लोड हो रहा है थोड़ा टाइम लेड़ा है यह देखिए दोस्तों लोड हो गया है अब यहां पर देखिए नीचे एक एरो बाला शिंबल है डबल इसमें हम क्लिक करेंगे तो यह खुल जाता है और इसको थोड़ा सा लंबा कर देंगे ताकि मुझे पूरा जो अप्शन है वो दिखाए दे की जोन क्लासिक दोस्तों यह एक फ्री पियानो वीस्टी है और इसका साउंड नेक्स्ट टू रियल है इसमें बहुत सारा मॉडल आपको मिल जाएगा आपका जो यह देखिए इसमें क्लिक करेंगे तो यह क्लासिक का जो वीस्टी है उसका इंटरफेस कुल जाता है इधर और यहां पर दोस्तों आप किसी भी मॉडल का पियानो अप ले सकते हम लोग लेंगे या महां ग्रैंड पियानो यह देख रहे है दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है प्रोग्राम का नाम दिया है यहां महां ग्रैंड पियानो तो दोस्तों एक वर्ज का साउंड हम लोग शून लेते हैं कैसा यह साउंड करता है देखिए बहुत ही मस्त साउंड है दोस्तों तो इसको हम सिंप्ली यहां से काट देंगे और यहां पर हम लोग एक मेलोडी बनाएंगे जो आज का टिटुरियल का में टॉपिक है तो आज हम एक मेलोडी बनाएंगे तो मेलोडी बनाने के लिए कुछ सेटिंग वागरा कर लेते हैं पहले वो क्या है मैंने तो यह की जोन क्लासिक में उसका जो प्रोग्राम है प्रिसेट से वो यहां महा ग्रैंट प्यानो ले लिया हूं और यहां पर देखिए आपका टे टेमपो है टेमपो में यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप लोग 80 कर सकते हैं या फिर अपना हिसाब से अपना सौंग के हिसाब से टेमपो सेट कर सकते हैं मैं 80 रखूंगा और यहां पर मैं अपना मीडी कीबोड से यहां पर कुछ रिकॉर्डिंग करूंगा आपको आप mouse से भी कर सकते है या फिर computer keyboard से भी कर सकते है record करने के लिए दोस्तों क्या क्या करना होगा record करने के लिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर छोटा सा एक लाल वाला बटन है इसको पहले आपको on करना होगा यह record off है अभी इसको active करना पड़ेगा इसको active करेंगे तो यहाँ पर देखिए यह जो इसका जो ट्रैक है यह रेड हो जाएगा आफ करेंगे तो यह ग्रे कलर हो जाएगा आउन करेंगे तो यह रेड हो जाएगा और यहाँ पर देखिए यह भी आउन आफ कर रहा है यहाँ से मतलब आप यहां से भी इसको कर सकते है यहां से भी इसको कर सकते है और यह जो है यह final recording का option है आप अगर keyboard से आर भी प्रेस करेंगे तो भी यह on हो जाएगा तो दोस्तों अब हम record करने के लिए क्या करेंगे मैं एक melody यहां पर record करूँगा अपना midi keyboard के help लेके और इसको हम piano roll में mouse से भी आपको दिखाएंगे उसका जो adjustment होता है उसका जो correction होता है वो हम mouse से करके आपको दिखाएंगे और वहां पर चोटा वर दो चार नोट अगर extra add करन होगा तो वह भी आज हमको आपको दिखाएंगे कि mouse से भी कैसे किया जाता है तो चलिए पहले यह जो playhead है playhead को मैं सामने लाओंगा में यह metronome का दू अप्षिन आपको मिलेगा एक metronome during playback और यह metronome during record मतलब अगर नीचे वाले यह अगर on रहेगा फिलहाल के लिए off है यह वाला on रखेंगे तो जब play करेंगे तब भी metronome सुनाई देगा आपको तो फिलहल के लिए मैं recording जो option है उसको on रखता हूं और मैं R प्रेस करके अभी मैं थोड़ा एक melody बनाने का कोशिश करता हूं तो चलिए और दोस्तों मैं keyboard से R प्रेस करूँगा उसके बाद मैं कुछ नोट प्ले करूँगा तो देखिए और यहाँ पर मैं keyboard से R प्रेस कर रहा हूं कि यह मेरा record हो गया है एक melody चलिए इसको मैं डबल इसको मैं पहले लेकिया हूंगा इधर फास्ट में और इसके उपर डबल क्लिक करूँगा तो यह प्यान रोल में खुल जाता है तो प्यान रोल में चले जाएंगे अभी डबल क्लिक करेंगे इसका जो head होता है है इस head में खुल गया है दोस्तों और प्यान रोल को बड़ा करने के लिए आपको shift दबा के d key को प्रेश करना होगा shift d तो ये बड़ा हो जाएगा और ये देखिए दोस्तो ये खुल गया है और ये देखिए मैं इसको इसको मैं alt दबा के आगर mouse hill को उपर की तरह लिके जाओंगा तो ये zoom होता है दोस्तो और control दबा के करेंगे तो ये दिखिए डाए बाए होता है दोस्तो और shift दबा के तो ये दोस्तो यहां पर मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ ये दिखिए ये exact line पे नहीं है ये वाला जो line ही ये थोड़ा आगे है मतलब जो थोड़ा latency था है उस Latin के हिसाब से ये थोड़ा आगे पीछ हो गया है तो इन लोगों को मैं quantize करने के लिए क्या करूँँगा quantize करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है दोस्तो मैंने इसको पहले zoom out कर दूँगा zoom out हो गया है और इसको मैं सामने चलाया हूँगा किसी भी एक note को पकड़ूँगा पकड़ने के बाद control A दबाऊंगा तो पूरा note वो select हो जाएगा और उसके बाद keyboard से सिर्फ Q को press करेंग तो यह quantize का जो dialogue box से वो खुल जाता है और यहां पर देखिए by default 1 by 16 है मेरा तो इसी को रहने देंगे और इसको स्रिफ OK कर देंगे तो यह quantize हो जाएगा सबसे nearest जो line है और nearest line के हिसाब से यह quantize हो जाता है दोस्तो यह देखिए और यह quantize हो गया पूरा एकदम सब कुछ line पे आ गया है एकदम line पे तो अभी इसको हम सुनते हैं कैसा बना है और थोरा बहुत जो गलतिया हुई है वो गलतिया हम इधर mouse के द्वारा हम उसको ठिक कर देंगे तो चलिए playhead अगर किसी भी जगा पे mouse का यह जो playhead होता है दोस्तो यह अगर किसी भी जगा पे हो इसको एकदम first में लाने के लिए आपको w press करना पड़ता है keyboard से w press करेंगे तो playhead सामने चलाता है और आप यहां से इसको play कर सकते है spacebar दबा के कि यहां पर थोड़ा problem हो गया है दोस्तों मैं यहां पर इसको playhead को लाओंगा यहां पर जूम करूंगा और यह जो note है यहां आएगा अब फिर से सुनते है डबलू दबा के यह दोस्तों यहां पर यह तिनों note में extra उसको प्रेस कर दिया था इसको हम delete कर देंगे यहां से सिर्फ delete की प्रेस करेंगे यह डिलीट हो जाएगा और यहां पर हम इस recording को off करेंगे और यह play को मतलब metronome को on करेंगे during playtime बाला और यहां से इसको हम सुनेंगे फिर से और यहां से दोस्तों इन लोग को हम select करेंगे right click करके यह select कर देंगे और playhead को इधर लाएंगे इसको zoom out करेंगे और यह जो यहां से शुरू होता है यह नोट यहां से सुरू होगा यहां पर इसको लादेंगे अब फिर से सुनेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि यह ठीक ठाक है की नहीं W बहुती अच्छा एक melody बन गया है दोस्तों अब इसके साथ क्या क्या हम chord इसमें बजा सकते हैं वह आज हम देखेंगे तो इसके लिए हम chord कैसे बनाएंगे देखिए यहां पर आएंगे और इसको थोरा जूम इन करेंगे और यहां पर देखेंगे दोस्तों यहां पर सी है अब इसको एक बार शून लेते हैं दोस्तों डबलू दबा के फिर से पहले आ जाएंगे और इसके बाद इसको प्लेए करेंगे यह जो इसका वॉलियूम है यह वोलियूम बहुत ज्यादा रड़ा है मुझे अभी तो इसको वॉलियूम को तो देखिए दोस्तों मैं इसका वेलोसिटी कैसेस को कम किया हूँ यह तीनों को पहले सिलेट करना होगा सिलेट कर दिया अब इसको मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ यह देखिए यहाँ पर किसी भी नोट के उपर अगर आप जाएंगे तो एक पिरामीड सा बनता है उपर देखिए इसका जो सिंबॉल है वो सिंबॉल चेंज हो जाता है यह ठीक आगर उपर के लिके जाएंगे इसका एज में तो यह पिरामीड का एक सिंबॉल आएगा और पेन टूल में कॉनवर्ट हो जाएगा और यहाँ पर अब क्लिक करेंगे तो यह देखिए नीचे इसका फेलोसिटी आपका जो मीटर है वो स्केल में आपको दिखा रहा है कितना फेलोसिटी उसका रखना चाहते हैं मैं इसको रखना चाहूंगा 30 तक रखना चाहेंगे और यह हो गया अब मैं इसको जुम आउट कर देता हूँ अब देखिए सुनते है इसका भी सेम करेंगे तो हम क्या करेंगे दूस्तों इसका एक साथ इसको सिलेट कर लेंगे सब को मैं इसको एक साथ सिलेट करेंगे और सब का फिलो सिटी एक साथ इसको कम करेंगे कैसे करेंगे यहाँ पर आएंगे और यह यह सुनते हैं पहले से एक दम कि यहां पर एक सी टाल देंगे यहां पर इसका वेलो सिटी ले लेते हैं और तो दूस्तु आज मैं एक बहतरीन चीज के क्वाक के बारे में बताने वाला हूं पियानो रोल में और वो है देखे मैं पहले इधर चलाता हूं इस तरफ एक नोट इधर में ड्रॉ करता हूं सपोज इधर डबल क्लिक करके एक नोट को मैंने ड्रॉ किया और उसके बाद देखिए इसका जो वेलो सिटी है यह देखिए वेलो सिटी आप यहां से कम या ज्यादा कर सकते हैं सपोज मैंने इसका वेलो सिटी इतना तक रखा अब मैं इसको जब select करूँगा तो इस note को click करने के बाद मैं अगर दूसरे कोई भी note में इधर draw करूँगा तो उसका velocity भी और इसका length जो होगा इसका जो length है इसका जो velocity है सब कुछ वो नया वाला note में copy हो जाएगा ये देखिए इसका velocity भी copy हो गया इसका length भी copy हो गया है अब देखिए मैं इसका length थोड़ा कम कर देता हूँ इतना चोड़ा कर देता हूँ इसको इतना चोड़ा कर दिया और इसका velocity भी यहां से घटा दिया मैं इसको यह velocity इसका कम कर दिया अब देखिए यह 5 note है और इसका velocity इतना तक है अब मैं इसको click करूँगा click करने के बाद देखिए इसका जो लेंथ था वो इस नेक्स्ट नोट में कॉपी हो गया है और इसका वेलोसिटी भी कॉपी हो गया है यह केकवाक का बहुत एक ब्यूटिफुल चीज है आप किसी भी नोट को अगर क्लिक करके उसके बाद वाला ड्रॉ करना चाहेंगे तो पिछले वाला जो को ध्यान में रखना होगा माउस क्लिक के हेल प्ले के जब आप मेलोडी बनाएंगे तो यह एपलाई होगा तो इसको मैं भी डिलीट कर देता हूं और पीछे चला आता हूं मैं इधर तो यह दोस्तो मेरा यह जो जितना तो इसका जितना जो कॉड्ड मैंने बनाया सब कॉड्ड का वेलोसिटी मैं कम कर दिया हूं और इसको एक बार फिर से सुन लेते हैं डबलू दबा के पहले आ जाएंगे यहां पर और इसको प्ले करेंगे कि यहां पर एक कॉड्ड अगर मैं इसको दे देता हूं तो यह सुनने में बहुत अच्छा लगेगा तो यहां पर एफ कॉड्ड है एफ को को एफ के साथ एक दो तीन चार यहां पर एक होगा अब देखिए दोस्तो मैं और एक चीज आपको बता देता हूँ यह बहुत ही जैसे FL Studio में होता है वो यहाँ पर भी लागो होता है किसी भी note को एक octave उपर नीचे लाने के लिए क्या करना होगा दोस्तो तो जिस note को हम एक octave उपर या नीचे लाएंगे मूव करेंगे उसको स्लेट करेंगे और कीबोर्ड से कंट्रोल प्रेस करके न्यूमेरिक की में दो को प्रेस करेंगे तो यह नीचे चलाएगा एक octave अबना देखा दूस्तो जैसे मैं कुछ कुछ नोट को नीचे लाऊंगा इसको भी नीचे लाऊंगा कॉन्ट्रोल की प्रेस करते हुए वह नंबर two को प्रेस करेंगे न्यूमेरिक की बोर्ड जो होता है उसमें जिसम्रावरेंग दिया हुआ होए रहता है उसको क्लिक करेंगे तो यह नीचे चलाएगा इसको भी करेंगे Ctrl की दबा के आप Multiple Note को Select कर सकते हैं जैसे मैं यह G5 को Select किया और Ctrl दबा एकते हुए इसको क्लिक करेंगे तो यह दोनों Select हो गया अब Ctrl की दबाते हुए मैं दो नमबर को प्रेस करूँगा तो यह दोनों एक साथ नीचा आ जाएगा तो चलिए अब सुनते हैं इसका जो Sound है वो कैसा आया है यहां पर और एक Note को हम इसको Copy कर देते हैं यहां पर इसको Copy मतलब इसी को Copy करने के लिए क्या करना होगा दोस्तों Ctrl की दबाते हुए इसको अगर आप Move करेंगे तो यह Copy हो जाएगा Next में यह Copy हो गया अब फिर से इसको सुनेंगे W अब जितना सारा Note है मतलब इहां से लेके जितना सारा Chord है मेरा सब Chord को Select करेंगे और इसको छोटा करेंगे अभी छोटा करने के बाद इसको Copy करेंगे यहां से फिर से इसको Copy कर देंगे यह C को और Ctrl की दबाते हुए इसको मैं यहां पर आके छोड़ दूँगा तो यह Copy हो जाएगा तो फिर से पूरा मिलेड़ू के एक बार सुन लेते हैं मैं सुन लेता हूं यहां पर दो नोट मांग रहा है मैं इसको भी नोट दे देता हूं B है मतलब यह नी है मतलब यहां पर G कोड जाएगा और यहां पर भी G कोड जाएगा अब सुनते है एक बार यहां से सुनते इसको इसका लेंथ तोड़ा बढ़ा देते है इसका लेंथ फूल कर देंगे यहां तक और इसका भी लेंथ फूल कर देंगे अब फाइनल सुन लेते हैं एक बार एक बार मेट्रोनूम को छोड़ के सुनते हैं कैसा लग रहा है बहुती अच्छा एक मेलोडी बन गया है दोस्तो इसमें माउस के हेल प्ले के और मीडी प्यानो के हेल प्ले के मीडी कीबोर्ड का हेल प्ले के आप कैसे मेलोडी क्रियेट कर सकते हैं यह एक प्यान रोल का टिटूरियल था तो अभी जो प्यान रोल का विंडो है उसको हम क्रोस कर देंगे और console V में चलाएगा, console V को cross कर देंगे, तो सीधा ये चलाएगा, playlist में चलाएगा ये, अभी मैं यहाँ पर दूसरे एक instrument को call करेंगे, और वो synth में जाएँगे, synth में जाने के बाद हम क्या करेंगे, टाइल आरे इन 6, नहीं, RFS Nexus भी नहीं, हम call करेंगे, सर्ज को call कर लेते हैं, सर्ज को यहाँ पर, ये, क्लिक कर दिया, OK में, और सर्ज यहाँ पर call हो गया है, इसको भी यहाँ से बढ़ा कर देंगे, यहाँ पर आएंगे, यह सर्ज का option खुल जाएगा, और यहाँ पर से इसका preset को हम change करेंगे, हम चला आएंगे, पैड्स में, एक पैड लेनने में वाला है, हम, अब देखते हैं, पैड का sound कैसा है, इस पैड का sound मुझे अच्छा लग रहा है, और इसी पैड को रखेंगे, और यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर पहले कुछ chords को हम को copy करना है, यहाँ पर double click करेंगे, प्यान रूल में यह घुच जाएगा, और यहाँ से जो जितना सारा chords है, इस chords को हम copy कर लेंगे, यहाँ से और control C, इसको console, मतलब, प्यान रूल व्यू को कर देंगे, और यहाँ पर double click करेंगे, करने से यहाँ पर भी आ जाएगा, और यहाँ पर control V कर देंगे, तो यह आ जा आएगा, अब इसको थोड़ा सुनते हैं, इसमें थोड़ा बहुत छेरखनी करना होगा, हम लोग को, हम लोग क्या करेंगे, इसको बढ़ा कर देंगे, और इतना changes का जरूरत नहीं है, हम लोग क्या करेंगे? और इसको भी change करेंगे, अब पहले से सुनते हैं, डबलू दबा के, लास्ट में बहुत लंबा हो गया है, इतना लंबा तक हमको नहीं चाहिए, हमको इतना तक चाहिए, इतना तक चाहिए, और इसको हम copy कर लेंगे, थुरा सा change करना है दोस्तों यहां पर, मैं इसको फिर से इसको खुल लूँगा, और इहां पर देखिए, इसको हटा देंगे अभी, यह मुझे नहीं चाहिए, जो pad होता है दोस्तों, pad का जो sound है, उसका lindy sound बहुत अच्छा लगता है सुनने में, तो आप यह lindy कर सकते हैं, इसको हम delete कर देंगे, यह same note है, इसलिए इसका length थोड़ा बढ़ा देंगे, और इसका length भी बढ़ा देंगे, अब शुनते है, इसको छोटा कर लेंगे अभी, और इसको, शीरेट कर लेंगे, इसको कॉपी करके, इसको कॉपी करेंगे, कॉपी करके इसको लेकर आएंगे, इसका ADSR में थोड़ा बहुत छेर खानी करना पड़ेगा अभी, कर दो, कॉपी कर दो, कॉपी अग्या र्लिस, यह रिलिज गैन रिलिज यह इसको थोड़ा बढ़ा देंगे अब देखिया और थोड़ा बढ़ेगा एटाक थोड़ा कम होगा बस थोड़ा बस एक दम परफेक्ट है अब सुनते इसको क्यों दबा के बहुत ही अच्छा एक मेलोडी क्रियेट हो गया है दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं कैसे इसमें क्यों में मेलोडी को क्रियेट किया जाता है कसे इसमैं पैड को यूज किया जाता है अब थोड़ा हुट जानेगे कांसोल फियू के बढ़े इसका नाम दे देंगे Piano P-I-A-N-O Piano इसका नाम दे देंगे Pad P-A-D Pad और इसका color भी थोड़ा change कर देंगे इसका color होगा इसका blue में रखते है और इसको pad को रखते है red में अब console view में चला जाएंगे Alt दबा के 2 यह console view आ गया यहाँ देखिए दोस्तों यहाँ पर Piano आ गया यहाँ पर Pad आ गया 1 में Piano है 2 में Pad है अब Piano में हम क्या करेंगे थोड़ा बहुत शेर खानी करेंगे जो Pro Channel है Pro Channel के मदद से तो इस Pro Channel को खोलेंगे यह Pro Channel खुल गया पहले हम क्या करेंगे जो Equalizer है Equalizer को थोड़ा छेर खानी करेंगे इसको Mute कर देते है पहले इसको Mute कर देते है और इसको लेकर काम करेंगे रवक लिकिया यह खुल गया है अब इसको play करेंगे कहां गया रहे बाबा यह प्यानो को स्लेट करना है और इसको क्लिक करना है इसको हाइ कट कर देंगे करेंगे इसको कि इसको नीचे ही रहाने देते हैं और इसमें थोड़ा सा रिवर्ब डालेंगे डालने के लिए क्या करना होगा दोस्तो इसको थोड़ा प्लेकर करके देखते हैं अब इसमें थोड़ा सा रिवर्ब डालेंगे डालने के लिए क्या करना होगा दूस्तों यहां पर क्लिक करेंगे इंशाट मॉडियूल में जाएंगे और यह रिवर्ब आप इस रिवर्ब को यहां पर कॉल कर सकते हैं या फिर आप यह पर जो style dialogue है इसमें आप space यह भी reverb का है यह depth है तो मैं reverb यह जो है इसी को डल दूँगा और यह चला आएगा दोस्तो एकदम नीचे और reverb को हम on करेंगे on करके इसको सुनेंगे कि वेट थोड़ा कम कर देंगे इसका अब इसको हम यहां से इसको कुलाप्ज कर देंगे और इसको अभी on mute कर देंगे अब पूरा सा सुनते हैं पहले से इसमें भी हम कम करेंगे पहले इसका EQ करेंगे EQ कर देंगे यहां पर double click करेंगे यहां साइड में खुल जाएगा इसका loop pass on कर देंगे और यहां कि इसका लोपास भी इधर से इसको काट देंगे इसको छोटा कर देंगे क्योंकि यह अब इसमें भी एक हम क्या करेंगे एक रिवर्ब इसको इसमें डाल देंगे रेक्लिक इफेक्स्चेन स्पेस डाल देते हैं एक दम नीचे चलाएगा वह स्पेस अब इसको थोड़ा बढ़ाएंगे और अल्यडी ओन है मेलोडी को create किया जाता है उसको console में जाके कैसे उसमें effect एड़ किया जाता है इसका जो अगला tutorial आएगा उसमें हम लोग इसमें दूसरा effects जैसे compressor, equalizer, reverb, delay कैसे हम इसमें use करते हैं वो सब दिखाएंगे तो आज तक के लिए दोस्तों इतना ही मुलाकात होगा दूसरे एक वीड मेरे इस चैनल को subscribe कर लेना तकि मेरा upload किया हुआ वीडियो का notification सबसेच जल्द आप लोगों के पास बहुत जाए तो दोस्तों मुलाकात होगा दूसरे वीडियो में तब तक के लिए goodbye thank you